दोस्तों आज के इस वीडियो में देखेंगे कि livguard 1550 जो inverter था लास्ट वीडियो में जिसके बारे में हम लोग बात किए थे कि उसकी कैपेसिटी जो है 1050 वाट की है। तो वो चीज़ दोस्तों हम आज इस वीडियो में चेक करेंगे कि ये 1050 वाट का लोड जो है रन कर पाता है कि नहीं कर पाता है, ये कितना वाट का लोड जो है कैरी कर पाता है, ये चीज़ दोस्तों आज की इस वीडियो में देखेंगे। जिसका मॉडल नंबर दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि एल जी पंद्रह सौ पचास आपका लिखा हुआ मिलेगा। बाद में भी दोस्तों आपको इसके बारे में मैं दिखाऊंगा, क्योंकि दोस्तों लास्ट वीडियो जो बनाया था मैंने काफ़ी कुछ छोड़ दिया था, काफ़ी मिस कर दिया था चीज़, जो कि दोस्तों आज इस वीडियो में मैं कवर कर लूँगा। और दोस्तों साथ ही साथ इसका चार्जिंग का टेस्ट भी करेंगे और उसके साथ दोस्तों इस inverter को ओपन करके भी दिखाएंगे दोस्तों कि इस inverter के अंदर जो जो पार्ट्स लगे हुए हैं वो कितने हेवी है या कमी की गई है कंपनी द्वारा। तो दोस्तों ये चीज़ जानकारी जो है आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो नमस्कार दोस्तों, मैं rahul kumar, आपका मेरे यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस वीडियो में दोस्तों हम लोग इसका load test करने वाले हैं, जो कि load test करने के लिए मैंने यहाँ पे एक लेमिनेशन मशीन ले रखा है। इस लेमिनेशन मशीन का टोटल वाटेज 600 वाट कंपनी बताती है, लेकिन ये 600 वाट है कि नहीं वो इस एनर्जी मीटर में आपको देखने को मिलेगा। ये एनर्जी मीटर दोस्तों मैं अभी तक स्टेबल नहीं कर पाया हूँ, इसको वैसे ही खुला है, लेकिन दोस्तों आपको इसमें कुछ समझ में आएगा जरूर। एनर्जी मीटर में आपको ऊपर में वाट जो लिखा रहता है वो चीज़ आपको ऊपर में कितना वाट का लोड चल रहा है वो चीज़ यहाँ पे डिस्प्ले होगा। साथ ही साथ इसमें करंट भी डिस्प्ले होते रहेगा कि कितना करंट जो है आपको ये सप्लाई कर रहा है, और साथ ही साथ दोस्तों इसमें जो है वोल्टेज का सप्लाई भी दिखाते रहेगा। ये एनर्जी मीटर मैंने इसीलिए मंगाया था कि दोस्तों जितने भी inverter का मैंने load test किया था वो दो दो सौ वाट के बल्ब पे टेस्ट किया था, लेकिन दोस्तों वो 200 वाट का बल्ब जो था वो 200 वाट ना होकर 150 155 वाट के बीच में था। इसलिए दोस्तों इस एनर्जी मीटर को मुझे मंगाना पड़ा ताकि load test करे तो सही जानकारी आप लोगों के पास मिल पाए। तो ये एनर्जी मीटर हम लोग को कैसे वर्क करता है आपको मैं एक डेमो दिखाता हूँ। जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पे inverter को ऑन किया, एनर्जी मीटर में सप्लाई कुछ सेकंड के बाद आती है। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ऊपर में जो है यहाँ पे जीरो जीरो वाट करके आया है, और ये जो है आपका कंजप्शन जो है पर आवर कितना किलो वाट का कंजप्शन हुआ है वो चीज़ यहाँ पे शो करेगा। और ये जो है आपका आउटपुट वोल्टेज, जो इसमें सप्लाई में वोल्टेज जो आ रहा है वो चीज़ यहाँ पे दोस्तों आपको डिस्प्ले होते हुए दिखेगा। और साथ ही साथ कितने हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी है ये चीज़ भी दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले करेगा। और यहाँ पे करंट का कंजप्शन, कितना करंट जो है पास आउट हो रहा है वो चीज़ भी यहाँ पे डिस्प्ले करेगा। और यहाँ पे दोस्तों ये पावर फैक्टर जो है, पावर फैक्टर के बारे में दोस्तों हम किसी और वीडियो में जानेंगे, काफ़ी अच्छे से जानेंगे उसको, वो चीज़ यहाँ पे दोस्तों डिस्प्ले होते रहेगा। तो दोस्तों इस inverter को मैं ऑन कर लिया हूँ और अब मैं सबसे पहले दो जो है इस लेमिनेशन मशीन को ऑन करता हूँ। तो लेमिनेशन मशीन को ऑन करते ही दोस्तों यहाँ पे जो है 500 वाट का लोड का कंजप्शन हो गया। और दोस्तों वोल्टेज का सप्लाई जो है inverter के द्वारा अभी जो देखे हम लोग 230 232 के अराउंड था, लेकिन अभी जो है 220 वोल्ट सॉरी 202 वोल्ट जो है अभी सप्लाई कर रहा है। और इसका करंट जो है ढाई एम्पियर के अराउंड है और पावर फैक्टर जो है पॉइंट नाइन नाइन है, यानी कि वन है। तो दोस्तों ये अभी जो है 500 वाट का लोड चल रहा है। अब इस पर मैं लोड कुछ बढ़ाता हूँ। अभी लोड जो है 675 वाट हो चुका है दोस्तों, आप लोग को दिख रहा होगा 675 वाट यहाँ पे लोड हो रहा है और करंट जो है साढ़े तीन एम्पियर हो गया है। यहाँ पे आपको डिस्प्ले में दिख रहा होगा, इस डिस्प्ले में जो एनर्जी मीटर है। अब इसको लोड को मैं और बढ़ाता हूँ क्योंकि ये 1550 inverter जो है 1050 वाट का जो है इसका टोटल कंपनी ने लगा कर रखा है। तो इसका जो लोड मैं और थोड़ा बढ़ाता हूँ। अब जो लोड जो है आपका ये 819 वाट हो गया है, यानी कि दोस्तों 819 वाट काफ़ी आसानी से चला रहे, ले रहा है और ये पौने पाँच एम्पियर के अराउंड टोटल लोड है। और वोल्टेज जो है रिड्यूस हो गया है 175 वोल्ट पे आ गया है, यानी कि ये 230 वोल्ट था विदाउट लोड, अभी जो है 175 वोल्ट पे आ गया है। तो दोस्तों इसका वाट जो है इसलिए घटते जा रहा है। तो और मैं इसका वाटेज जो है बढ़ाता हूँ। दोस्तों ये ओवरलोड होकर बंद हो गया है, मैं फिर से इसको रीस्टार्ट करता हूँ। कितना वाट के लोड पे ये ओवरलोड हुआ है। दोस्तों मेरे पास दुकान का जितना भी लोड था मैंने सारे लोड जो है इस inverter पे डाल दिए हैं। ये दोस्तों 700 वाट जो है मेरे पास हो रहा है, जबकि मैंने यहाँ पे दो दो सौ वाट के जो बल्ब होते हैं वो मैंने यहाँ पे लगा रखे हैं पाँच के पाँच। और एक ये लेमिनेशन मशीन दोस्तों चल रहा है अभी भी, इसको आप देख पा रहे होंगे। मैं इसको जैसे ही ऑफ करूंगा दोस्तों ये ऑफ हो गया है। दोस्तों पूरा दुकान का लोड मैंने दिया है। तो दोस्तों ये inverter जो है आठ सौ सैंतीस वाट तक जा रहा है। मेरे दुकान का जो inverter है उसका भी लोड मैंने इस पे दे रखा है। तो उसका जब चार्जिंग ऑन हो रहा है जैसे ही, तो ये inverter जो है ओवरलोड में चला जा रहा है। जैसे कि मेरा inverter वहाँ पे लगा हुआ है और वहाँ पे inverter जैसे ही चार्जिंग करना चालू कर रहा है 800 से एबव जा रहा है। सोचने वाली बात है कि दो दो सौ वाट के पांच बल्ब लगाए हैं हमने दोस्तों, पांचों बल्ब वहाँ पे जल रहे हैं, पांच दो दो सौ वाट के बल्ब हैं। और एक जो है यहाँ पे हेलोजन वाला जो होता है वो यहाँ पे लगा हुआ है, इसका जो है साढ़े पाँच सौ वाट लोड है। तो ये भी चल रहा है, वो भी चल रहा है और वहाँ पे inverter से जो है मेरे दुकान की सारी लाइटें जल रही हैं। तो इतना लोड होने के बाद भी दोस्तों ये 700 वाट का ही लोड दिखा रहा है। आखिर ऐसा क्यों हो रहा है दोस्तों, आपको मैं बताऊंगा, आगे किसी वीडियो में बताऊंगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे 179 वोल्ट जो है आपको सप्लाई आ रहा है और यहाँ पे करंट का कंजप्शन है 3.8 है, यानी कि दोस्तों ये 3.8 और पावर जो निकलता है हम लोग का वोल्टेज से मल्टीप्लाई होता है करंट का, तो वही चीज़ दोस्तों हम लोग का पावर हो जाता है। तो वही वाटेज जो है आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो रहा है ऊपर में 680 वाट।
अभी 680 वाट चल रहा है, जो कि मेरा inverter जो है चार्जिंग जो है रुक गया है, इसलिए दोस्तों उसका कुछ हो नहीं सकता है। उसको मैं देखता हूँ थोड़ा सा डिस्चार्ज करके battery को उसकी। दोस्तों मैंने दुकान का लोड दिया है दोस्तों, आप लोग देख पा रहे होंगे जैसे ही मैं inverter को ऑफ कर रहा हूँ पूरा सप्लाई जो है मेरे दुकान का कट जा रहा है और inverter को ऑन करते ही दोस्तों ये जो है सप्लाई आ जा रहा है। यहाँ पे दोस्तों आप देखिएगा तो छः सौ तिरसठ वाट का जो है यहाँ पे पावर अभी चल रहा है। ये टोटल लोड जो है छः सौ तिरसठ वाट है। अब जो है हम लोग को इसकी लोड और बढ़ाएंगे। देखिए दोस्तों 841 वाट पे दोस्तों ये inverter चल रहा है और यहाँ पे दोस्तों 840 वाट पे ही दोस्तों ये inverter ओवरलोड कर रहा है और ये inverter बंद हो गया है। अब इसको चालू करने के लिए दोस्तों हम लोग को रीस्टार्ट करना होगा। तो दोस्तों यहाँ पे जो है inverter चालू हो गया है, फिर ये चलेगा क्योंकि दोस्तों अब मैंने पावर सप्लाई इसका काट दे रहा हूँ तो ये दोस्तों अभी रन करेगा। अभी छः सौ, छः सौ साठ वाट के अराउंड दोस्तों इसका लोड जो है चल रहा है। अब दोस्तों इसकी बारी आती है चार्जिंग की टेस्ट करने की दोस्तों। तो इसका चार्ज का हम लोग टेस्ट करेंगे कि इस पर एक क्लैम्प मीटर लगाएंगे और उसके साथ ही दोस्तों देखेंगे कि इसकी चार्जिंग करंट की स्पीड क्या है। तो वो चीज़ दोस्तों हम लोग को सामने में देखने को मिलेगा। चार्जिंग की टेस्ट करने से पहले दोस्तों आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करूंगा कि दोस्तों मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और दोस्तों आपको वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। और दोस्तों 12 वोल्ट सेगमेंट में अगर कोई भी जानकारी आपको लेना हो कि किसी inverter का, जैसे livguard, luminous और माइक्रोटेक में मैं काम करता हूं, तो दोस्तों उसकी लोड टेस्टिंग, उसकी चार्जिंग और उसकी ये जो भी आपको जानकारी लेना हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए, मैं आपको उसकी जानकारी देने के लिए कोशिश करूंगा। तो दोस्तों देखते हैं इसकी चार्जिंग की टेस्टिंग। तो दोस्तों यहाँ पे एक चीज़ देखने वाली बात है कि विदाउट लोड ये inverter जो है बिना लोड के चल रहा है, तो दोस्तों ये battery से 2 एम्पियर के अराउंड जो है करंट ले रहा है। और दोस्तों हम लोग इस पे जब चार्जिंग में लगाएंगे तो ये मेन ग्रिड के से हम सप्लाई इसको ऐड किए हैं, तो मेन ग्रिड से जो है कितना पावर ले रहा है वो चीज़ भी हम लोग देखेंगे और चार्जिंग जो है कितना दे रहा है वो चीज़ भी देखेंगे। ये मेन ग्रिड से दोस्तों ये कनेक्ट है। अब इसको चार्जिंग में हम इस inverter को लगाते हैं। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, चार्जिंग में मैंने इस inverter को लगा दिया है। आप देख पा रहे होंगे दोस्तों ये 15 एम्पियर 16 एम्पियर से दोस्तों ये inverter को चार्ज कर रहा है और मेन ग्रिड से जो पावर ले रहा है लगभग आपको पौने तीन सौ वाट, दो सौ चौंसठ वाट ये सप्लाई ले रहा है। अभी दोस्तों इसका चार्जिंग का रेट जो है कभी घट रहा है बढ़ रहा है, 17 एम्पियर पे है दोस्तों ये चार्जिंग। इसका पीछे से मैं सेटिंग भी कुछ है जो कि बदल दे रहा हूँ, ट्यूबलर में कर ले रहा हूँ इसको। पीछे की सेटिंग जो है दोस्तों सही है, वो ट्यूबलर मोड में ही है। और दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि ये ग्रिड से जो करंट ले रहा है 1.39 करंट ले रहा है और टोटल वाट जो है 270 वाट ले रहा है, यानी कि 270 वाट आपके ग्रिड से ये सप्लाई ले रहा है और 16 एम्पियर करंट से दोस्तों आपकी battery को ये चार्ज कर रहा है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग चार्जिंग का भी टेस्ट कर लिए, लोड का भी टेस्ट कर लिए। अब दोस्तों बारी आती है इसको ओपन करके आपको दिखाने की कि दोस्तों ये अंदर से कितना मजबूत दिखता है, कितनी इसकी जो ट्रांसफार्मर है, इसका जो बोर्ड है वो कैसा है, किस क्वालिटी का है, वो चीज़ भी दोस्तों हम लोग आज इस वीडियो में देखेंगे। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया कि inverter को ओपन करके भी दिखाऊंगा, तो दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि दोस्तों ये ट्रांसफार्मर जो दिया है काफ़ी हेवी दिया है और उसके साथ ही दोस्तों यहाँ पे नीचे में जो बोर्ड दिया है वो भी काफ़ी हेवी दिया है, बड़ा बोर्ड दिया है, ऐसा नहीं है कि छोटा बोर्ड दे दिया है। ये दोस्तों आपको काफ़ी हेवी बोर्ड के साथ में आपको मिलेगा और दोस्तों इसका ट्रांसफार्मर भी जो है वो बहुत ही हेवी है। तो जहाँ तक मेरे ख्याल से जो माइक्रोटेक का inverter देखता हूँ, luminous का inverter देखता हूँ, तो उसके हिसाब से इसका बोर्ड और इसकी ट्रांसफार्मर जो है बहुत ही हेवी है। देखिए दोस्तों यहाँ पे जो है एक साइड में छः मॉसफेट लगा हुआ है और दूसरे साइड भी दोस्तों यहाँ पे छः मॉसफेट लगा हुआ है। और यहाँ पे दोस्तों आप देख पा रहे होंगे एक एक्स्ट्रा बोर्ड लगा हुआ है जो कि सामने डिस्प्ले के लिए जो है आपकी सारी सेटिंग्स वगैरह के लिए लगा हुआ है। फैन जो है अदर inverter के रिस्पेक्ट में देखा जाए तो बड़ा है, नॉर्मल साइज से ये बड़ा फैन लगा हुआ है इसमें। इस कंपनी का inverter जो है मुझे बहुत ही पसंद आ रहा है क्योंकि दोस्तों काफ़ी कॉम्पैक्ट में बनाया है और काफ़ी हेवी मटेरियल के साथ बनाया है। आपको मैं लास्ट वीडियो में एक चीज़ नहीं दिखाया था जो कि इसको ऑन करके, तो ऑन करने के बाद दोस्तों यहाँ पे इको का लाइट जलता है, ये यूपीएस ऑन का लाइट जलता है और जैसे ही मेंस से कनेक्ट होता है ये मेंस और ये चार्जिंग वाला बत्ती जलने लगता है और ओवरलोड होता है तो ये ओवरलोड की बत्ती जलती है और जैसे ही battery लो होता है ये battery लो वाली जलती है। तो ये सारी चीज़ दोस्तों आपको मैं क्लियर नहीं बता पाया था, जो कि आज के इस वीडियो में मैं आपको दिखा रहा हूँ। और दोस्तों एक चीज़ और दिखा दे रहा हूँ, यहाँ पे दोस्तों इसकी कैपेसिटी जो थी 1050 वाट थी। ये 1250 वीए का inverter है, कंपनी ने 1250 वीए में बनाया है, लेकिन इसकी कैपेसिटी जो है 1050 वाट दी है। लेकिन हम लोग जो टोटल लोड चलाए हैं, हमने जो टोटल लोड चलाया दोस्तों, हम लोगों ने देखा कि 870 880 वाट के लोड पे ये दोस्तों inverter ओवरलोड हो जा रहा है। क्वालिटी जो है दोस्तों इसका कहीं से गड़बड़ नहीं है, क्वालिटी बिल्कुल बेस्ट है। दोस्तों इसको शॉर्ट सर्किट करा के हम लोग देखते हैं कि शॉर्ट सर्किट कराने पे दोस्तों ये inverter कैसे रिएक्ट करता है। तो उसके लिए दोस्तों हम लोग को एक वायर लगेगा और इसको मैं शॉर्ट कराऊंगा। सारा एक्सपेरिमेंट दोस्तों आज इस वीडियो में इसके साथ करने वाले हैं हम लोग। तो दोस्तों inverter जो है मैं ऑन रखा हूं और ये वायर जो है मैं इसके अंदर डाल रहा हूं। देखिए दोस्तों inverter जो है इसमें शॉर्ट सर्किट का प्रोटेक्शन लगा हुआ है। इस inverter में अगर शॉर्ट होता है कहीं पे आपके वायरिंग वगैरह में, तो दोस्तों आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, ये inverter जो है ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा उस टाइम में। उस टाइम में फिर आपको जो है inverter को रीस्टार्ट करना पड़ेगा, फिर से आपकी सप्लाई जो है चालू हो जाएगी। लेकिन दोस्तों आपको शॉर्ट सर्किट को डिस्कनेक्ट करना होगा। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं किसी और वीडियो में दोस्तों, धन्यवाद।